हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हम पढ़ेंगे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं। और देखिए, हर बार आपके जो मैं क्वेश्चन बता रही हूँ वो रिपीट होते हैं आपके एग्ज़ाम में, इसलिए आप इन्हें ध्यान से पढ़िएगा, अच्छे से सुनिएगा और आपके लिए ये बहुत बेनिफिट होंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी लास्ट में मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगी जिनके आंसर आपको देने हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, न्यू एथेंस किस शहर को कहा जाता है? तो न्यू एथेंस जो है वो रोम को कहा जाता है। नेक्स्ट है, प्रारंभिक पुनर्जागरण काल की डेविड मूर्ति का मूर्तिकार था। तो प्रारंभिक पुनर्जागरण काल की डेविड मूर्ति का मूर्तिकार दोनातेल्लो था। और देना दोनातेल्लो इटली का एक प्रसिद्ध मूर्तिकार था जिसका जन्म तेरह सौ छियासी ईस्वी में इटली के फ्लोरेंस नामक स्थान पर हुआ था। ठीक है, और इसका सबसे उल्लेखनीय कार्य जो है वो सेंट जॉर्ज डेविड की मूर्ति है। ठीक है, और इसे प्रारंभिक पुनर्जागरण काल का कलाकार माना जाता है। किसको? दोनातेल्लो को। <coughs> देखिए, एक डेविड की मूर्ति माइकल एंजेलो ने भी बनाई थी। ठीक है, ये ज़रूर आप याद रखिएगा। तो इसमें पूछा जा रहा है प्रारंभिक पुनर्जागरण। ठीक है, तो पुनर्जागरण काल की जो मूर्ति है वो इन्होंने दोनातेल्लो ने बनाई थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, प्रारंभिक पुनर्जागरण काल का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो प्रारंभिक पुनर्जागरण का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रकार मसाचियो था और मसाचियो का जन्म 1401 में हुआ था। मसाचियो की शैली पूर्णतः यथार्थवादी थी। ठीक है, और मसाचियो की कला ने संपूर्ण पूरी रेनेसां को प्रभावित किया था। ठीक है, तो इसमें बोतिचेल्ली, लियोनार्दो विंची, माइकल एंजेलो तथा राफेल ने इसके चित्रों की अनुकृतियाँ करके उसकी शैली का अध्ययन किया था। किसकी? मसाचियो की। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, वेनिस का जन्म किस कलाकार द्वारा चित्रित है? तो वेनिस का जन्म जो है सांद्रो बोतिचेल्ली द्वारा चित्रित है। पुनरुत्थान काल में इटली चित्रकला का प्रसिद्ध केंद्र हुआ कर मतलब था और इस समय इटली के दो प्रमुख नगर फ्लोरेंस और वेनिस कला के प्रसिद्ध केंद्र थे। ठीक है, सांद्रो बोतिचेली फ्लोरेंस का प्रसिद्ध चित्रकार था जिसने वेनिस का जन्म नामक प्रसिद्ध चित्र की रचना की थी। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, पुनर्जागरण कला का शिखर काल कौन सा है? तो पुनर्जागरण कला का शिखर काल जो है वो पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पच्चीस ईस्वी तक को माना जाता है। ठीक है, आ, क्योंकि इस समय फ्लोरेंस के प्रसिद्ध कलाकार लियोनार्डो दा विंची के कृतियों से पुनर्जागरण काल अपने चरमोत्कर्ष पर था, हाई रेनेसा, ठीक है। और लियोनार्डो दा विंची की कृति मोनालिसा जो विश्व प्रसिद्ध कृति है, इससे इनको बहुत ज़्यादा ख्याति मिली थी, आप सभी को पता है। और लियोनार्डो की जो कुछ प्रमुख कृतियां हैं मैं फिर से आपको बता दे रही हूँ। लास्ट सपर, शैलखंडों की कुमारी लीडा और हंस, इन चित्रों का इन्होंने निर्माण किया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है माइकल एंजेलो की बारह संतों की मूर्तियां कहाँ पर स्थित हैं? तो माइकल एंजेलो की जो बारह मूर्तियां हैं वो सेंट पीटर्स गिरजाघर में स्थित हैं, ठीक है, सेंट पीटर्स गिरजाघर में। तो माइकल एंजेलो जो थे वो फ्लोरेंस के दूसरे प्रसिद्ध कलाकार थे और इनका जन्म चौदह सौ पचहत्तर ईस्वी कैपरीज में हुआ था, ठीक है। माइकल एंजेलो प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। माइकल एंजेलो ने पंद्रह सौ एक से पंद्रह सौ चार के मध्य डेविड की मूर्ति बनाई थी, मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। माइकल एंजेलो की प्रथम मूर्ति पिएटा बनाई थी, जिससे इनको बहुत ज़्यादा ख्याति मिली थी, ठीक है। और इनके कुछ प्रसिद्ध कृतियां हैं। फ्लोरेंस के संसद भवन में भित्ति चित्र इन्होंने बनाया था। स्नार्थी ये रेखा चित्र था। सिस्टाइन चैपल की छत का चित्रण आदम और हव्वा और स्वर्ग, आदम और हव्वा का स्वर्ग से पतन, नूह का मद आदि इन्होंने बनाया था। और इनकी बारह संतों की मूर्ति सेंट पीटर गिरजाघर में स्थित है, ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस है। उसके बाद है माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित मूर्ति डेविड की कुल ऊंचाई कितनी है? तो माइकल एंजेलो जो थे तो मैंने आपको बता ही दिया, हाई रिनेसा उच्च जागरण पुनर्जा मतलब जागरण काल के प्रसिद्ध मूर्तिकार थे। और इनकी जो डेविड की मूर्ति है इसकी ऊंचाई जो थी पंद्रह फुट थी, ठीक है। और इन्होंने जो प्रमुख मूर्तियां बनाई हैं जैसे कि पिएटा, अपोलो, डेविड, ये सब इनकी प्रमुख मूर्तियां हैं। उसके बाद नेक्स्ट है सलो द रिफ्यूजेंस क्या था, ठीक है, सलो द रिफ्यूजेंस क्या था? तो सलो द रिफ्यूजेंस जो है वो एक कला प्रदर्शनी थी जो कि अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में फ्रांस में लगाई गई थी, ठीक है। प्रदर्शनी का नाम था सलो द रिफ्यूजेस और इसमें फ्रांस के कलाकारों ने अपने चित्रों को प्रदर्शित किया था, जिसमें माने के द्वारा बनाया गया चित्र तृण पर भोजन कटु आलोचना का विषय बना था और उसके बाद ही प्रभाववाद की शुरुआत हुई थी, ठीक है, माने मोने, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है प्रभाववादी चित्रों का मूल उद्देश्य क्या था? तो प्रभाववादी चित्रों का मूल उद्देश्य जो था वो विषय पर क्षणिक दृष्टि के प्रभाव का चित्रण था। तो विषय मतलब जो सब्जेक्ट जो भी पेंटिंगें बनाते थे उस पर क्षणिक दृष्टि, थोड़ी देर की जो दृष्टि पड़ती थी उसका प्रभाव, उस प्रभाव को इन्होंने चित्रित की, किया था। प्रभाववाद का जन्म अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में मोने द्वारा निर्मित चित्र सूर्योदय के प्रभाव से हुआ था, ठीक है। और उस और इसके जो प्रमुख चित्रकार थे इसमें सिसली, देगा, रेम्ब्रा आदि आते हैं प्रभाववादी चित्रकारों में। उसके बाद नेक्स्ट है सिंगर्स एट द बार चित्र किस प्रभाववादी कलाकार का है? ठीक है, तो ये देगा का है सिंगर्स एट द बार और देगा का जन्म 1834 में हुआ था। ये प्रभाववादी कलाकार हैं, इनके चित्रों में शहरी जीवन के दृश्य हैं। ठीक है, जैसे कि जलपान गृह, नाटक गृहों, नृत्य गृहों, घुड़दौड़ के मैदान, दुकानों और बगीचे प्रतिष्ठित व्यक्तियों के गृहों में पाए गए थे, इन्होंने बनाए थे ये चित्र। ठीक है, और इनके चित्रों में घोड़े पर सवार महिला, जलपान की गाथिकाएं आदि प्रसिद्ध हैं। उसके बाद नेक्स्ट है मूले रूज क्या था? तो देखिए मूले रूज जो है वो एक मदिरालय था, जो बार वगैरह होता है उसे मूले रूज कहा जाता है। और जो तुलुज लोत्रेक थे वो आ, मतलब ये तुलुज लोत्रेक जो थे वो प्रभाववादी कलाकार थे और इनकी लेकिन इनकी चित्रकला जो है पूर्ण रूप से प्रभाववादी नहीं मानी जाती। ठीक है, तो इन्होंने समाज के कुछ अलग स्तर को चुना था अपनी कला को बनाने के लिए। ठीक है, और इन्होंने कुछ ऐसी मतलब जिन स्थानों पर इन्होंने अक्सर आना जाना शुरू किया था वहाँ के जीवन को उन्होंने आत्मीयता से यथार्थ रूप में चित्रण किया, जो देखते थे वही बनाया इन्होंने। जैसे पेरिस के नृत्य गृहों, मदिरा गृहों और मूल रूज के चित्रण इन्होंने किए हैं। ठीक है, तो मूल रूज के जो चित्र थे उन्होंने बहुत ज़्यादा संख्या में इन्होंने बनाए हैं। वैश्यागृहों, नाटक गृहों, सर्कसों आदि का भी चित्रण इन्होंने किया है। ठीक है, तो मूले रूज अगर आता है तो ये जो है इसका चित्रण जो है वो तुलुज लोत्रेक करते थे और जो कि मदिरालय होता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है किस प्रभाववादी चित्रकार के चित्रों को विज्ञापन में प्रयुक्त किया गया था? तो तुलुज लोत्रेक जो थे इनको इनका प्रभाववादी चित्रकारों के चित्रों को विज्ञापन के लिए भी ये बहुत ज़्यादा जाने जाते थे तुलुज लोत्रेक। तुलुज लोत्रेक का जन्म 1864 में हुआ था। ठीक है, और प्रभाववादी चित्रकार तो थे लेकिन पूर्ण रूपेण प्रभाववादी चित्रकार नहीं थे। ठीक है, और इनकी कला का व्यापारिक व विज्ञापन कलाओं पर भी प्रभाव पड़ा था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है परिसेंटेंस ऑफ प्लेजर चित्र का कलाकार कौन था? ठीक है, तो ये जो है सल्वाडोर डॉली ने ये बनाया था परसेंटेंस ऑफ प्लेजर। ठीक है, और डॉली सल्वाडोर डॉली को तो आप सभी जानते हैं, इनका जन्म 1904 बार्सिलोना में हुआ था और अति यथार्थवादी चित्रकार थे, जनक माने जाते हैं यथार्थवाद के। और इनकी प्रमुख कृतियाँ थी जलता हुआ जिराफ, गृह युद्ध की पूर्व सूचना, दृष्टि सातत्य आदि इन्होंने चित्र बनाए हैं। उसके बाद नेक्स्ट है ब्लो राइटर चित्र किस कलाकार का है? तो ब्लो राइटर चित्र कैंडिस्की चित्रकार का है। ठीक है, कैंडिस्की अभिव्यंजनावाद कलाकार थे और इनका जन्म कैंडिस्की का मास्को में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है अति यथार्थवाद के अंतर्गत फ्रोताज पद्धति को किसने आविष्कार किया था? तो फ्रोताज पद्धति जो है मार्क्स एंसर्ट द्वारा यह पद्धति चालू हुई थी और अति यथार्थवादी चित्रकारों में से मार्क्स एंसर्ट ने बहुत ख्याति प्राप्त की थी। ठीक है, यथार्थ अति यथार्थवाद का आरंभ इन्हीं से हुआ था। लकड़ी के फर्श में दिखाई देने वाली विचित्र आकृतियों से प्रेरणा पाकर इन्होंने 1925 में फ्रोताज पद्धति का आविष्कार किया था और इसी पद्धति में इन्होंने चित्र बनाए थे मार्क्स एंसर्ट ने। ठीक है, तो ये आपके कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे वो आपके लिए हो गए हैं। ठीक है, और बाकी मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछ लेती हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन है, वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? पहला ऑप्शन है कुंतुक, दूसरा है भामा, तीसरा है भरत मुनि और चौथा है इनमें से कोई नहीं। आपको एक ऑप्शन इसमें से बताना है। दूसरा क्वेश्चन है, छपाई के लिए कंपनी का प्रसिद्ध चित्रकार है। पहला है शिवलाल, जो मतलब छपाई के लिए कंपनी शैली के प्रसिद्ध चित्रकारों में से कौन जाना जाता था? पहला ऑप्शन है शिवलाल, दूसरा है ईश्वरी प्रसाद, तीसरा है हुलासलाल और चौथा है हीरालाल। ठीक है, आपको ये आंसर आपको बताने हैं। बाकी आप अपनी तैयारी करते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।